आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार सभी की फेवरेट veg chowmein noodles. यहाँ हम बिल्कुल restaurant style veg chowmein noodles बनाने वाले हैं। I hope ये रेसिपी आपको पसंद आएगी। जब कभी भी हम चाउमीन घर पे बनाते हैं तो वो नूडल्स बिल्कुल स्टिकी हो जाते हैं, चिपचिपे हो जाते हैं। लेकिन आज जो मैं रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ उसमें एक एक नूडल बिल्कुल अलग होगा, बिल्कुल भी स्टिकी नहीं होगा और बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी भी हैं और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी, क्योंकि हम इसे घर पे बनाने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को। हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनी, Soni Food Style में आपका बहुत बहुत स्वागत है। वेज चाउमीन बनाने के लिए यहाँ मैंने एक packet veg chowmein noodles का लिया है। देखिए ये लगभग डेढ़ सौ ग्राम का है। एक पैकेट में ढेर सारे चाउमीन बनकर तैयार हो जाएंगे। तो अब हम इन्हें उबाल लेंगे। उबालने के लिए यहाँ मैंने चार कप पानी लिया है। पानी में अच्छे से उबाल आने देंगे। एक चम्मच मैं इसमें तेल डाल रही हूँ, आप चाहें तो घी भी डाल सकते हैं। इससे क्या होगा, जब हम नूडल्स पकाएंगे तो वो चिपकेंगे बिल्कुल भी नहीं। आधी छोटी चम्मच मैं इसमें नमक डाल रही हूँ ताकि नूडल्स में भी नमक आ जाए। पानी में अच्छे से उबाल आ गया है। अब हम नूडल्स इसमें डाल लेते हैं और नूडल्स को हम हाई फ्लेम पर पका लेंगे। लगभग तीन मिनट हम इसको पकाएंगे। बहुत ही जल्दी ये पक जाएंगे। पचहत्तर टू अस्सी परसेंट हम इसे पकाएंगे। पूरी तरह बिल्कुल नहीं पकाना है, नहीं तो ये चिपचिपे हो जाएंगे। इन्हें पकाते हुए लगभग तीन मिनट हो गए हैं। चेक कर लेते हैं। तोड़ने से पता चल रहा है कि ये हल्के से कच्चे हैं। तो अब हम इनको निकाल लेंगे। पानी से तुरंत निकाल के हम या तो एक प्लेट में फैला के फैन के नीचे रख देंगे या फिर हम पानी से इसको एक बार धो लेंगे। अब मैंने यहाँ एक पैन लिया है, उसमें दो बड़े चम्मच मैंने घी डाल लिया है और आधी छोटी चम्मच मैंने यहाँ बारीक कटी हुई हरी मिर्च ली है। अगर आपको अदरक लहसुन और प्याज पसंद है तो आप इसी टाइम पहले अदरक लहसुन को हल्का सा भून लीजिए और फिर प्याज को आप कुछ सेकंड के लिए भून लीजिए और फिर हम इसमें सब्जी डाल लेंगे। लेकिन मैं अदरक लहसुन प्याज इसमें बिल्कुल नहीं डाल रही हूँ, सिर्फ मैं सब्जियाँ इसमें डाल रही हूँ। तो यहाँ मैंने लंबी लंबी कट किए हुए गाजर ली हैं, डाल लेते हैं। गाजर को हम हल्का सा भून लेंगे। सब्जियां पूरी तरह से बिल्कुल नहीं पकानी, हल्का सा उनमें कच्चापन होना चाहिए, क्रंच होना चाहिए। अब मैंने यहाँ बारीक कटी हुई पत्ता गोभी ली है, वो डाल लेते हैं। हल्का सा लंबा लंबा मैंने कट कर लिया इसे, तो डाल लेते हैं। इसे भी हम दस से दस से बीस सेकंड के लिए अच्छे से भून लेंगे। हल्का सा बस सब्जी को भूनना है, ज़्यादा बिल्कुल नहीं भूनना है।
शिमला मिर्च ली है मैंने यहाँ, लंबी लंबी कट कर ली है। शिमला मिर्च मैं बाद में डाल रही हूँ क्योंकि शिमला मिर्च को ज़्यादा बिल्कुल नहीं पकाना है। तो कुछ सेकंड के लिए हम इसे भी पका लेंगे। देखिए सब्जियां अच्छे से पक गई हैं, इनको पूरी तरह बिल्कुल नहीं पकाना है। अब हम नूडल्स डाल देंगे इसमें। देखिए एक एक नूडल बिल्कुल खिला हुआ है। एक एक नूडल खिला हुआ कैसे रहेगा, अलग अलग कैसे रहेगा, स्टिकी क्यों नहीं होगा। अब जब हम पका रहे हैं तो इसको तुरंत पानी से निकाल कर या तो आप फैन के नीचे फैला दीजिए या फिर आप उसमें ठंडा पानी एकदम से डाल दीजिए, जिससे उनकी कुकिंग है वो रुक जाएगी। अब मैंने यहाँ एक बड़ा चम्मच रेड चिली सॉस लिया है और एक चम्मच ही मैंने ग्रीन चिली सॉस लिया है, ये मैंने घर पे ही बनाया है। और एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ टोमेटो सॉस लिया है। डाल लेते हैं और अच्छे से नूडल्स को मिक्स करेंगे ताकि सारे सॉस इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएं। देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने। आप फोक की सहायता से इसे मिक्स करें। अब मैंने यहाँ दो बड़े चम्मच सिंथेटिक विनेगर यानी कि सफ़ेद सिरका लिया है और दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ डार्क सोया सॉस लिया है। ये चाउमीन में बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है डालना। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप यहाँ नींबू का रस भी डाल सकते हैं, लेकिन सिंथेटिक विनेगर ही इसमें जाएगा तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नूडल्स बनकर तैयार होंगे। देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें आधी छोटी चम्मच नमक डाल रही हूँ। नमक हम ध्यान से डालेंगे क्योंकि हमने पहले भी डाल लिया है और जो हमने सॉस इसमें डाले हैं उनमें भी हल्का सा नमक होता है। तो इसे अच्छे से एक बार और मिक्स कर लेंगे। अब मैंने यहाँ लंबे लंबे कट किए हुए पनीर लिया है। पनीर बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप डाल सकते हैं। इससे बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारे चाउमीन बनकर तैयार होगी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ज़्यादा हम बिल्कुल नहीं पकाएंगे इन्हें, ज़्यादा पकाएंगे तो ये स्टिकी सी हो जाएंगी, तो ज़्यादा बिल्कुल नहीं पकाना है। देखिए चाउमीन बनकर तैयार हैं। आप देख पा रहे होंगे एक एक नूडल्स बिल्कुल अलग अलग है और बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लग रहा है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो एक प्लेट लेंगे और जैसे रेस्टोरेंट में सर्व करते हैं बिल्कुल ऐसे फोक की सहायता से हम इसे सर्व कर लेंगे, या आप एक साइड में चम्मच लीजिए, एक साइड में फोक, उसे बांध लीजिए और फिर उससे आप सर्व कर सकते हैं। देखिए बहुत ही प्यारी ये लग रही है।
चाउमीन बनकर तैयार है। आप ऐसे बना सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी वीडियो मैं डाल रही हूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाए। तो लीजिए, गर्मा गर्म वेज चाउमीन बनकर तैयार है। बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी है और घर में हमने इसे बनाया है तो हेल्दी भी है। आप अपनी पसंद की इसमें सब्जियां डाल सकते हैं, जो भी आपको सब्जियां पसंद हो आप वो ले लीजिए। और सब्जियों को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, इस बात का ध्यान रखना है। और नूडल्स को भी हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे, नहीं तो वो स्टिकी हो जाएंगे, तो इस बात का खास ध्यान रखना है। और चाउमीन को हम, नूडल्स को हम जब पका रहे हैं, उबाल रहे हैं, तो उसमें एक चम्मच तेल आप डाल लीजिए। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कीजिए। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye friends, thanks for watching.